मुख्यमंत्रियों के अधितनाथ नहीं ओमिसी मुस्लिम आरक्षन को लेकर आयकव करता हाई कोच के फैस्लिक अस्वागत किया उन्होंने कहा कि भारत का सम्विधान किसी को में धर्म के अधार पर आरक्षन के उनमती नहीं देता है पक्षिम बंगाल की टीम से सरकार ने राज्रितिक तुष्टी करें की पराकास्था पर चलते वे 2010 में 118 मुसलिम जाकियों को चबरन ओविसी में डाल कर गया रक्षन दिया था इंडी कडमन्हत द्वारा देश की कीमत पर राज्रिती की जो ये नीती चल रही है इस होड को खारिंज और बेनकाव किया जारा चाहिए CM योगी शुकरवार को अपने सरकार ये वास पर मीडिया से बाचीट के दुरां ये बाते कहीं उन्होंने कहा कि पक्षिर मंगाल की बंदा सरकार OBC का हग जबर्दस्ती हड़प रही है इस असर्मिधानिक कृति पर मानने उच्चे न्याले नी TMC सरकार के फैसले को पलटा है और एक जोर्दार तमाचा मारा है ये कार असर्मिधानिक था इसे अनुमती नहीं दी जा सकती है बावास साही भीमरों मेच करने समिधान जभा में इस बारे में बार बार कहा था उन्होंने कहा था कि भारत में अनुसुचित जाती और चन जाती के लिए और मंदल कमिशन के वाद OBC की समाजिक और आर्थिक पिछड़े पन को ध्यान में रखते हुए आरक्षन के वस्था की गई है धर्ण के अधर बार आरक्षन की इजाज़त भारतियत भारत के समिधान कभी नहीं देता बावा साहिब ने इसके लिए बार बार तीस को आगाह किया था देखे कॉलकत्ता हाइकोर्ट ने OBC आरक्षन नी बलकि मुस्लिम आरक्षन को ले करके जो अपना फैसला दिया है वहाँ स्वागत योग्य है भारत का समिधान धर्म के आधार पर आरक्षन की अनुमती नहीं देता वेस्ट बंगाल की मुख्यमंत्री टीमसी की सरकार ने राजनितिक तुष्टी करण की प्राकास्ता पर चलते वे सन 2010 में 118 मुस्लिम जातियों को जबरन OBC में घुशेड करके उन्हें ये आरक्षन दिया था यानि 118 ये जाती हैं इसका मतलब OBC का हग जवर्दस्ती हड़प रही थी और इसी और संबेदानिक किर्ट्य पर माननी उच्चे नियाल है कोलकता ने टीमसी गॉवर्मेंट के फैसले को पलता है और एक जोड़दार तमाचा मारा है यह कार्य अस समयधानिक था और इसको अनुमती नहीं दी जा सकती है स्वभाहिकृप से बाबा साफ भीमरा अंबेटकर नेवी देश के समयधान सभा में इस बात को कहा था बार बार कहा था आरक्षन भारत के अंदर अनुसुची जाती जन जाती के लिए और मंडल कमिशन के बाद OBC के सामाचिक और आर्थिक पिछड़े पन को ध्यान में रखते वह यह आरक्षन की विवस्ता की गई थी लेकिन धर्म के आधार पर आरक्षन की इजाजत भारत का समिधान कभी नहीं देता और बाबा साब भीमराओं बेटकर ने इसके लिए बार बार देश को वाण किया था कि धर्म के आधार पर भारत का विवाजन हुआ था हमें फिर से कोई ऐसी स्थिती नहीं पैदा करनी चाहिए जो इस देश को विवाजन की ओर धके ले और मुझे लगता है कि ये फैसला एक नजीर बनना चाहिए ये फैसला जो करनाटक के अंदर कॉंग्रेस की सरकार ने OBC के अधिकार पर इसी प्रकार की सेंदमारी करते हुए मुसल्मानों को आरक्षन देने का काम किया है और कॉंग्रेस की सरकार ने आंदर प्रदेश के अंदर भी इस प्रकार की जो सरारत की थी इसका जोरदार जवाब दिये जाने के आऊ सकता है और मुझे लगता है कि किसी भी प्रकार की उस कारे को जो असंबैधानी को भारत के विभाजन की आधारसिला रखने वाला हो भारत को कमजोर करने वाला हो उसको कतई श्विकार नहीं क्या जाना चाहिए कि देश की कीमत पर राजनी थी कि जो ये नीती चल लई है खासतोर पर कॉंग्रेस और इंडिकर्ड बंदन से जुड़ेवे दलों में जो होड लगी है इस होड को पूरी तरह खारीच किया जाना चाहिए और इसको बेनकाब किया जाना चाहिए